Hello friends, welcome to CKY EDUCATION. आप सभी का स्वागत है CKY EDUCATION में। चलिए दोस्तों, जैसा कि हम लोग RRB NTPC and GROUP D exam के प्रीवियस ईयर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं, तो आइए उसी प्रकार आज भी हम एक सीरीज देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत रत्न में कितने धातु होते हैं? भारत रत्न में कितने धातु होते हैं? तो तीन धातु होते हैं, ठीक है। आगे देखिए, अ, अगला क्वेश्चन है आपका, हारगेट शब्द किस खेल से संबंधित है? हारगेट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है राइफल शूटिंग से। किससे है? राइफल शूटिंग से। अगला है, मिर्च का लाल रंग, मिर्च का रंग लाल किसके कारण होता है? मिर्च का रंग लाल किसके कारण होता है? तो कैप्सिन के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण सूर्य जब चंद्रमा, जब क्या, जब चंद्रमा, जब चंद्रमा सूर्य और, और पृथ्वी के बीच में आ जाता है, ठीक है, सन और अर्थ के बीच में आ जाता है तो सूर्य ग्रहण होता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 18 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि बताइए कि पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अ, लेप्चा जनजाति, लेप्चा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो ये सिक्किम में पाई जाती है। लेप्चा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो सिक्किम में पाई जाती है। अ, अगला क्वेश्चन है, अस्थाई बंदोबस्त किसने लागू किया? तो अस्थाई बंदोबस्त किसने लागू किया? तो कॉर्नवालिस ने किया, ठीक है, कॉर्नवालिस ने, ठीक है। आप बताइए कॉर्नवालिस का शासनकाल कब से कब तक रहा? कमेंट में कमेंट कीजिए, ठीक है। आप सभी से आग्रह है कि वीडियो को पहले पूरा वॉच कीजिए और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर कीजिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, ठीक है। और आप इसमें 25 क्वेश्चन है, आप सॉरी इसमें 28 क्वेश्चन है, आप इसमें, उम, कमेंट में, अ, कमेंट कीजिए कि आपने कितना क्वेश्चन सही किया है। मैं चंदन भाई से ज़रूर आग्रह करना चाहूँगा कि वो मेरा वीडियो पर डे देखते हैं, और वो अवश्य कमेंट करें कि उसने कितना प्रश्न सही किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्वों को किस देश के संविधान से लिया गया है? भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्वों को किस संविधान से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है। सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा में है, ठीक है। कहाँ है? तो गुजरात में है। मेटूर बांध कहाँ स्थित है? तो मेटूर बांध कावेरी नदी पर स्थित है।
अगला क्वेश्चन है, मानव विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? मानव विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है, एंथ्रोपोलॉजी। अगला है क्वेश्चन है, दिलवाड़ा का दिलवाड़ा का मंदिर कहाँ स्थित है? तो माउंट आबू में स्थित है, ठीक है। अब बताइए इंग्लैंड की राजधानी क्या है? तो इंग्लैंड की राजधानी लंदन है, ठीक है, और इसकी मुद्रा क्या है? पाउंड है, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, डबल फॉल्ट डबल फॉल्ट किस खेल से संबंधित वर्ड है? तो यह है टेनिस से, ठीक है। टेनिस में कितने खिलाड़ी होते हैं आप इसे कमेंट कीजिए। भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो 1942 में हुआ था। इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? महात्मा गांधी, ठीक है। और ये किसके शासनकाल में हुआ था? तो लिन लिथगो के शासनकाल में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोगों को किसकी जानकारी नहीं थी? तो यहाँ पर ये लोहा है, ठीक है। क्या है ये जो लिखा गया है ये लोहा है। लोहा की जानकारी नहीं थी हड़प्पा सभ्यता के लोगों को, क्या लोहे की जानकारी नहीं थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक किलोवाट बराबर कितना कैलोरी होता है? तो एक किलोवाट बराबर 860 कैलोरी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कूलम का आवेश कितना होता है? तो कूलम का आवेश कितना होता है? तो कूलम का आवेश six point two five multiply ten के पावर एटीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। आगे देखिए, धूप के चश्मे, धूप के चश्मे में किस कांच का उपयोग किया जाता है? तो क्रुक्स कांच के उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अब बताइए कमेंट बॉक्स में कि फ्लिंट कांच का उपयोग कहाँ होता है, ठीक है, किस काम में लिया जाता है फ्लिंट कांच, ठीक है। ये तो हो गया धूप के चश्मे का उपयोग में लिया जाने वाला कांच कौन सा है? तो क्रुक्स कांच है। अगला है राष्ट्रीय एकता दिवस, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो 31 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। और 31 अक्टूबर को इंदिरा गांधी की डेथ हुई थी। बताइए किस ईस्वी में इंदिरा गांधी की डेथ हुई थी? ब्लाइट रोग, ब्लाइट रोग किस फसल से संबंधित है? तो ये धान से संबंधित है, ठीक है। आगे देखिए, बायोगैस, बायोगैस में कौन कौन सी मिश्रण होती है, कौन कौन सी गैस की मिश्रण होती है? तो methane, hydrogen H two S, ठीक है, hydrogen sulphide and C O two. Bandipur राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कर्नाटक में है। कहाँ है? कर्नाटक में है। अगला है क्वेश्चन है आपका, नीदरलैंड के दस्तावेज को क्या बोला जाता है? नीदरलैंड के दस्तावेज को क्या बोला जाता है? तो ऑरेंज बुक बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, नागार्जुन बांध, नागार्जुन बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये कृष्णा नदी पर है। संघीय व्यवस्था को किस देश से लिया गया है? संघीय व्यवस्था को किस देश से लिया गया है? तो कनाडा से लिया गया है। अगला देख लीजिए, और चार क्वेश्चन है। आप सभी से आग्रह है कि आप वीडियो को मेरे शेयर जरूर कीजिए, आपसे हाथ जोड़ के विनती है, प्लीज़ प्लीज़। अगला क्वेश्चन है, अड़तीसवीं समानांतर रेखा, अड़तीसवीं समानांतर रेखा किसके बीच है? तो उत्तरी कोरिया एंड दक्षिणी कोरिया के बीच में है। हिंडनबर्ग रेखा, हिंडनबर्ग रेखा किसके बीच में है? तो जर्मनी और पोलैंड के बीच में है। जर्मनी की राजधानी कहाँ है? ठीक है, और पोलैंड की राजधानी कहाँ है? इसे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, ठीक है। हेलमेट कप, ठीक है, अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में बोलिए नहीं आ रहा है, हम इसका रिप्लाई जरूर करेंगे, ठीक है। हेलमेट कप किस खेल से संबंधित है? तो टेनिस से है। लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम क्या है? तो इसका नाम है लिथार्ज। क्या? लिथार्ज, लिथार्ज, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। आप सबसे आग्रह है कि प्लीज़ वीडियो को ज़रूर शेयर करें, यदि पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें अब, ठीक है। और इससे मत देखिए कि हाथ से लिखा हुआ, हाथ से लिखा गया क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमने इसमें लिखा है, आप खुद देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए बाय, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में।